नमस्कार, मैं मंजू शेखावत। तो आज हम बनाएँगे वज़न कम करने वाले मेथी पत्ता के पराठे। मेथी पत्ता भी दाना मेथी की तरह बहुत ही पौष्टिक होती है। इसके गुणों की अगर हम चर्चा करें तो इसमें protein, fibre, calcium, iron, phosphorus, potassium, zinc, manganese, vitamin C, vitamin B, sodium, carbohydrate आदि तत्व होते हैं, जो हमारे शरीर स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहते हैं। पत्ता मेथी के सेवन से हमारी पाचन तंत्रिका और मेटाबॉलिज्म दोनों ही मजबूत होते हैं, इसीलिए इसके सेवन से हमारा वजन नियंत्रित रहता है। पत्ता मेथी से हमें और भी बहुत सारे फायदे हैं, जैसे शुगर कंट्रोल, ब्लड प्रेशर, खून साफ, गठिया, जोड़ दर्द, ऐंठन, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल, आंतें साफ रहना आदि। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं वज़न कम करने के लिए आपको परांठे कैसे बनाने हैं। सबसे पहले आप पत्ता मेथी को अच्छे से साफ सुथरा धो लें, फिर उसे मोटी डंठल जो है वो निकाल कर फेंक दें, छोटी डंठल पत्तों के अंदर ही रहने दें और इसे बारीक बारीक काट लें या चॉपर से चॉप कर लें। उसके बाद इन पत्तियों के अंदर आप मल्टीग्रेन आटा मिलाकर गूंधेंगे, जैसे जौ, ज्वारी, बाजरा, मक्का, छिलके वाले चने का आटा, गेहूं का आटा आदि मिलाकर और उसमें नमक, मिर्च, हरा धनिया, हरी मिर्च, अदरक, लाल मिर्च पाउडर, नमक वगैरह जो है मिलाकर इस आटे, इसमें आटा अच्छे से गूंध लेंगे और उसके बाद जो है आप रोटियां बनाएंगे और तवे पर मीडियम आंच पर इसे सेकेंगे। आप या तो बिना घी और तेल के भी सेक सकते हैं। अगर पराठे के रूप में अगर आप इसे बनाना चाहते हैं तो आप इस पर देसी घी लगाइए। रिफाइंड ऑयल जो होता है वो वज़न बढ़ाता है, घटाता नहीं है। घी लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बिल्कुल हल्का हल्का घी लगाएं और आप एकदम मीडियम आंच पर हल्का गुलाबी होने तक इसे सेकें। दोनों तरफ से पलट पलट कर सेकें अच्छे से। आपके पास अगर मिट्टी का तवा है तो सबसे अच्छा, नहीं तो लोहे के तवे पर जो है पराठा या चपाती इसकी बनाएं और सेकें। पत्ता मेथी को आप पीस कर भी इसमें आटा गूंद कर पराठा बना सकते हैं। देखिए पराठा बिल्कुल बन चुका है और इसे लाल चटनी या हरी चटनी या दही के साथ खाएं। जी भर कर, पेट भर कर खाएं। आपको आज की मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में आकर कमेंट ज़रूर करें। तो आप भी वज़न कम करने के लिए पराठा बनाइए, खाइए और खिलाइए।